हेलो स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एडमिशन से रिलेटेड हो, आपके काउंसलिंग से रिलेटेड हो, आपके सीट अलॉटमेंट लेटर से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है, तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है, जैसे कि पिछले मैं कई दिनों से देख रहा था, जिन बच्चों ने हरियाणा में अगर आप लोगों ने B.Tech का फॉर्म अप्लाई किया है, या काफ़ी हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो हरियाणा से B.Tech LEET में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उन बच्चों के अक्सर मेरे पास जो मैसेज आते थे, सर कब से हमारा काउंसलिंग अप्लाई होगा, लीट वाले स्टूडेंट के क्वेश्चन, सर हम कब से फॉर्म अप्लाई करेंगे, तो सबसे रिलेटेड मैंने वीडियो लाया है। तो सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें और साथ साथ आने वाले हर वीडियो के लिए, जैसे आपका काउंसलिंग कैसे अप्लाई करना है, सीट अलॉटमेंट लेटर कैसे डाउनलोड करना है, उन सब के लिए आप Civil World को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी अपडेट आप लोगों से रह ना जाए। तो पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिन भी स्टूडेंट ने अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ बेस पे अपना फॉर्म अप्लाई किया है, अगर B.Tech में एडमिशन लेने के लिए हरियाणा में टोटल आप ऐसे मानिए पंद्रह से सोलह कॉलेज है गवर्नमेंट जहाँ से आप क्या है B.Tech कर सकते हो, लेकिन पाँच छः ही ऐसे टॉप कॉलेज है जहां अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो आप ऐसे समझिए आपका हंड्रेड परसेंट जो चांसेज है वहां से प्लेसमेंट होने के चांसेज रहते हैं। जैसे पहला है वाई एम सी ए फरीदाबाद, दूसरा आपका हो गया डी क्रेस्ट मुरथल, तीसरा आपका गुरु जाम्भेश्वर यूनिवर्सिटी, चौथा आपका हो गया U I T M D U, पांचवा आपका हो गया यू आई टी कुरुक्षेत्र, और भी एक दो कॉलेज और यूनिवर्सिटी है जहाँ से अच्छा खासा प्लेसमेंट है हरियाणा के अंदर। और जो यूनिवर्सिटी है वो बस ऐसे ही है, चल रहा है मामला, बस खींचते रहो, समझ गए। तो आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है, तो आप लोगों के मन में एक कन्फ्यूजन आ रहा है चॉइस फिलिंग को लेके। मैं बात कर रहा हूँ जिन बच्चों ने ट्वेल्थ बेस पे फॉर्म अप्लाई किया। तो देखिए अभी क्या है, एच एस टी एस के पास Haryana state technical education society पे काफ़ी दबाव है। अब बोलिए सर किन बातों का। सबसे पहले एच एस टी एस को कई सारे काम बांटे गए हैं। पॉलिटेक्निक का एडमिशन लेना है, पॉलिटेक्निक लीट का एडमिशन लेना है, बी फार्मा का एडमिशन लेना, डी फार्मा का एडमिशन लेना, फिर आप लोगों के B.Tech का एडमिशन और B.Tech LEET का एडमिशन, सारे जिम्मेवारी जो है आप लोगों को मैंने पिछले कई सारे वीडियो में बताया था, वो Haryana state technical education society पे है। अभी का मैं आपको जो बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट बता रहा हूँ, आपने शायद अगर पॉलिटेक्निक वाली अगर मेरी कोई वीडियो देखे होंगे तो आपको पता भी होगा, जो इक्कीस जून को जो है इन्होंने जिन बच्चों ने पॉलिटेक्निक लीट का फॉर्म अप्लाई किया था उनका इन्होंने रैंक कार्ड डिक्लेयर किया। रैंक कार्ड के बाद इन्होंने काउंसलिंग करवाया और आप ही लोगों के जैसे जिस डेट में आप लोगों का काउंसलिंग होना था तो ट्वेल्थ वालों का काउंसलिंग जो आपका चॉइस फिलिंग था होल्ड करके इन्होंने पॉलिटेक्निक वालों का सारा काम कंप्लीट किया, स्पेशली लीट वालों का। अब इन्होंने क्या किया है, जो जिन बच्चों को पॉलिटेक्निक का टेंथ बेस पे जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था उसके डेट को उन्होंने काफ़ी एक्सटेंड कर दिया और उस डेट को ले गए हैं ये ग्यारह जुलाई तक।
तो अब जो ये बीच का गैप है, जैसे मंडे से मुझे जहाँ तक लग रहा है जो इस बीच के गैप में आप लोगों का ये काम करेंगे, जिसमें आपका चॉइस फिलिंग जो स्टार्ट होने के अब 90% चांसेज है जिन बच्चों ने बीटेक जो है ट्वेल्थ बेस पे अप्लाई किया। अगर आपके पास जेईई मेंस का रैंक कार्ड है तो आप सभी स्टूडेंट जो है ऑनलाइन जो है एचएसटीएस के थ्रू अभी भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और अगर जिन बच्चों ने, अगर आप लोगों ने जेईई मेंस का पेपर ही नहीं दिया, आपके पास रैंक कार्ड ही नहीं है, तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन आपके पास एक ऑप्शन ऐसा है जो अगर ये ऑफ कैंपस एडमिशन जैसे स्पॉट राउंड कहते हैं, अगर ये किसी यूनिवर्सिटी में करवाते हैं और अगर वहाँ आप जा रहे हो और गलती से अगर ऐसा रहा जो कोई बच्चा जेईई मेंस वाला नहीं आया तो 100% आपका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन अगर गलती से कोई एक जेईई मेंस वाला स्टूडेंट आ गया, बशर्ते उसके रैंक 15 लाख प्लस क्यों नहीं है, कोई नहीं देखने वाला, एडमिशन उसी का होगा। तो ध्यान रखना जो स्टूडेंट मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपके पास जेईई मेंस का रैंक कार्ड होना कंपलसरी है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है, जैसे मान लीजिए कोई कॉलेज है जहाँ भाई ऑफ कैंपस एडमिशन हो रहा है, अगर कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं पहुंचा, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है वो स्टूडेंट पहुंच ही जाएंगे। तो इसलिए नेक्स्ट ईयर से भी अगर आपके कोई जूनियर हो उनको बता दीजिएगा, हरियाणा लीट में या हरियाणा पॉलिट बीटेक में अगर आपको एडमिशन लेना है तो कम से कम आप जेईई मेंस के पेपर में बैठिए, बशर्ते रैंक कुछ भी आए। रैंक कुछ आने का मतलब ये है यार 7-8 लाख रैंक तो ले ही आओगे जहाँ तक मुझे लग रहा है, अगर आपने ट्वेल्थ अच्छे से पढ़ रखा है तब इलेवन तो, और नहीं फर्रे चला के पेपर पास की हो तब तो भाई 10 12 15 लाख रैंक भी आपके लिए कम है। तो मेरा कहना ये है, जो आज मैं आपको ये वीडियो जो है 29 जून को अपडे-, अपलोड करवा रहा हूँ, 29 जून के अकॉर्डिंग मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जो जिन भी स्टूडेंट ने बीटेक का फॉर्म ट्वेल्थ बेस पे अप्लाई किया है, ट्वेल्थ बेस पे आप लोगों का जो है चॉइस फिलिंग जो है अभी स्टार्ट नहीं हुआ। मुझे जहाँ तक लग रहा है मंडे से जो है ये आपका चॉइस फिलिंग स्टार्ट कर देंगे। ये भी 50-50 है, कंफर्म मैं नहीं बता रहा हूँ, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और अगर ये फॉर्म कोई भी अगर चॉइस फिलिंग स्टार्ट करते हैं, जैसे मान लीजिए अगर ये चॉइस फिलिंग स्टार्ट करते हैं मंडे से, तो मैं आपको सबसे पहले जो है वीडियो ला के बताऊंगा किस अकॉर्डिंग आपको चॉइस फिल करना है। तो इसलिए ज़्यादा घबराइए मत। एकदम कई सारे स्टूडेंट के मन में कंफ्यूजन है जो सर सिर्फ चॉइस फिलिंग हम ही नहीं कर पा रहे, बाद बाकी सबका हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। एक भी स्टूडेंट ने Haryana b.tech का चॉइस फिलिंग स्टार्ट नहीं किया है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिए। और बिल्कुल डिमोटिवेट और 10 जगह कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। कई सारे बच्चों को मैं देखता हूँ कॉल करेंगे ऐसे कंफ्यूज होके, सर मेरा चॉइस फिलिंग नहीं हुआ, सभी स्टूडेंट का हो गया। अरे किसने कह दिया सभी स्टूडेंट का हो गया, किसी का चॉइस फिलिंग नहीं हुआ। जब भी होगा सभी स्टूडेंट का होगा और ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रॉपर नोट आएगा। ऐसे नहीं है जो बस जो मर्जी कर दो, कभी सर्वर चल रहा है, नहीं, जब होना है सभी का होना, जैसे पॉलिटेक्निक वालों का है। तो इसलिए आप लोग मंडे तक का वेट कीजिए, जब भी कोई ऑफिशियल अपडेट आता है या वेबसाइट पे या मेरे को कहीं से पता चलता है तो मैं आप लोगों तक रखूंगा, घबराइए मत, ठीक है। जैसे अभी तक बिल्कुल रियल अपडेट दिया है, आगे भी दूंगा। सेकंड रही बात, जो जिन बच्चों को B.Tech LEET का फॉर्म अप्लाई करना, मान लीजिए मैंने भाई पॉलिटेक्निक कर रखा है और मुझे सर बीटेक में एडमिशन लेना है तो आपका एडमिशन डायरेक्ट सेकेंड ईयर में है। और आपको मज़े की बात बताता हूँ, आपको एडमिशन लेने के लिए ना तो आपके पास जेईई मेंस का रैंक कार्ड चाहिए और ना आपको कोई एंट्रेंस देना कोरोना के बाद। तो सर हमारा एडमिशन कैसे होगा अगर मैं B.Tech LEET में एडमिशन किसी भी हरियाणा के टॉप कॉलेज में लेना चाह रहा हूँ, जैसे वाई एम सी फरीदाबाद हो गया, डी क्रस्ट मुरथल हो गया, गुरु जाम्भेश्वर यूनिवर्सिटी हो गया, एम डी यू हो गया, के यू के हो गया, कैसे होगा? तो सिंपल सा आप थ्योरम समझो, जो परसेंटेज आपने अपने डिप्लोमा में अचीव किए हैं उसी परसेंटेज के अकॉर्डिंग आपका क्या है रैंक कार्ड आएगा और उसके अकॉर्डिंग आप काउंसलिंग अप्लाई करिएगा। यहाँ पे आपको किसी भी तरह का कोई एंट्रेंस देने की ज़रूरत नहीं है। अब रही बात सर फॉर्म कब तक आएगा, तो मैं आप आज, आज आपको बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट बता रहा हूँ, आप ध्यान से समझना। 2023-24 में जिन बच्चों ने एडमिशन लिया था, शायद आपको नहीं पता होगा, उस टाइम जो है हरियाणा लीट जो है डिक्लेयर किया गया 20 जुलाई को। मैं आपको एकदम लेटेस्ट अपडेट बता रहा हूँ 20 जुलाई को। और अब की बार जिस अकॉर्डिंग सर्वर पे काम चल रहा है, आप देख रहे हो बीटेक वालों का काउंसलिंग नहीं हो पा रहा है, चॉइस फिलिंग नहीं हो रहा है, तो अब आप इससे उम्मीद लगा लीजिए, मुझे तो नहीं लग रहा है जो ये फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में फॉर्म का कोई अपडेट देंगे, लेकिन अगर देते हैं तो आप ऐसे समझिए फिर वो फॉर्म को खींच के लिए जाएंगे लास्ट अगस्त। इसके पीछे दो मेजर रीजन है। पहला मेजर रीजन ये है जो जो बच्चे हमारे हरियाणा पॉलिटेक्निक में अभी सिक्स सेमेस्टर में है उनका पेपर 15 जुलाई तक होना है और उनका रिजल्ट आप ऐसे मान लीजिए 15-20 अगस्त तक आने के चांसेज है। अब आप बताइए जो पॉलिटेक्निक का स्टूडेंट है और उन्हीं के लिए स्पेशली 85% सीट रिजर्व्ड है, अगर उन बच्चों का जब तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाता तब तक हरियाणा लीट का लास्ट डेट नहीं होगा। It means आपने क्या समझा, जैसे मान लीजिए हमारे एच एस बी टी के जो स्टूडेंट है Haryana state board of technical education के पॉलिटेक्निक वाले, अगर उनका रिजल्ट 15 अगस्त को डिक्लेयर किया जाता है तो आपका हरियाणा लीट का लास्ट डेट 25 अगस्त तक जाएगा। इस बात का आप लोग ध्यान रखिए। और अभी जो है लीट को लेके मैं आपको ऑफिशियली बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट बता रहा हूँ, कोई भी जो स्टाफ है उतना एक्टिव नहीं है फॉर्म को लेके। अगर ये एक्टिव होते हैं तो ये 15 जुलाई के बाद ही होंगे। अगर आपके मन में कई सारे बच्चों के कन्फ्यूजन रहता है, सर फॉर्म आ गया आप बता रहे हो, अरे यार मैंने कब आपको लीट का बता दिया, जो फॉर्म आ गया आप ऑफिशियल वेबसाइट से जाके अप्लाई करिए। मैंने अगर वीडियो डाला है तो वो ट्वेल्थ बेस जिन बच्चों को पॉलिटेक्निक बीटेक में एडमिशन लेना उनका है। अगर जब भी लीट का फॉर्म आएगा, जैसे मान लीजिए अगर ये 10 जुलाई को कोई नोटिफिकेशन देते हैं, 15 जुलाई को देते हैं, 18 जुलाई को देते हैं, तो सबसे पहले आप लोगों को Civil World के माध्यम से ही अपडेट मिलेगा, जैसा अभी तक मिलता आया है आगे भी मिलता रहेगा। कैसे फॉर्म अप्लाई करना है लीट का वो भी बताऊंगा। और अक्सर जो स्टूडेंट के कंफ्यूजन है जो सर सेफ परसेंटेज क्या है, ये सबसे मेजर क्वेश्चन है। अगर आप हरियाणा लीट का फॉर्म अप्लाई करना चाह रहे हो ना, और अगर आप हरियाणा से हो, हरियाणा वालों के लिए 85% सीट रिजर्व है, अगर आप हरियाणा से हो तो आपके पास मिनिमम जो है 75 टू 80% होनी चाहिए। अगर आपके 70 प्लस भी है तो आप सभी स्टूडेंट अगर फॉर्म अप्लाई करते हो तो टॉप कॉलेज तो नहीं, लेकिन एवरेज कॉलेज आपको मिल जाएगा। और जो स्टूडेंट 80 प्लस के हैं, मुझे जहां तक लग रहा है अगर आपका हरियाणा डोमिसाइल है तो आपका डीक्रस्ट मुरथल या गुरु जाम्भेश्वर यूनिवर्सिटी में होने के चांसेस रहते हैं। तो इसलिए मैं सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो आप लोग जब भी हरियाणा लीट का फॉर्म आए और अगर आपके परसेंटेज 70 प्लस बन रहे हैं, 80 प्लस बन रहे हैं, तो आप लोग स्पेशली अप्लाई करिएगा। और जिन स्टूडेंट का जॉब लग गया, अगर आपके मन में सर मेरे को जॉब लग गया, मुझे जॉब करना कंपलसरी है, तो आप लोग जॉब पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, साइड बाय साइड कहीं से बीटेक कर लीजिएगा, वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो यही सारा अपडेट है, इसलिए मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो नेक्स्ट हर वीडियो के लिए, जैसे आपको कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, चॉइस फिलिंग कब से स्टार्ट होगा, क्या आपको Haryana b.tech में एडमिशन लेने का प्रोसेस है, इस सब के लिए आप Civil World को फॉलो करते रहिए ताकि कोई भी अपडेट आप लोगों से रह ना जाए। तो I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे। मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। जो भी अपडेट होगा मैं सभी स्टूडेंट तक रखने की 100% कोशिश करूंगा। Bye all of you. I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।